पर बाइज स्ताइट करते है अपनी आप्रफेक्स पाली क्लास को तो पाइनली गाईज अब में आपको मूउन की टिप बताऊगो कि मूम्न के सरे सही कि तरीके से हम लोगों को डिस्पले गर सकते हैं तो यही चीज आज मैं आपको सिखाऊ तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले आपको थोड़ा बहुत ब्लुश था बैग्रांड लेना है मैंने ठोड़ा डॉब्लिट बैग्राउड लिया ठीक है अब मैं समॉल समॉल सेकल्स बनाओंगा और कुछ की ऑपिस्टी कम कर दूंगा तो मैंने कुछ ऐसे पांच छे सरकल्स बना दिया उसकी ऑपिस मैं आपको देना है लेकिन मैंने पॉजीशन की तरह दिया कि थोड़ा बहुत मुविबल चलता रहे और पॉजीशन की तुरू जब भी आप वह देंगे तो आपको ध्यान रखना है कि कितनी आपकी स्पीड होनी चाहिए कि अब हम बनाते हैं मून बनाने के सबसे असान तरीका मैं आपको बतातों कैसे बनेगा आपने एक सरकल लिया डन आपने इक सरकल में आपने क्या करना है कि उसके अंदर दो-तीन सरकल और लेने वह बिडिफरेंट डिफरेंट तोड ग्रेश टच में आपको सरकल लेने और तो moreover थोड़ा अच्छा लगेगा थोड़ा 3D लुक आता है प्रिस्पेक्टिव बदल जाता है मैंने इनर शेड़ो डाल दिये तो उससे थोड़ा प्रिस्पेक्टिव बदल गया है आप क्या करेंगे अब मैं इसके आउटर में सरकल डाल रहा हूं और उसकी कम रख रहा ह मैं यह पाट हो गया अब हम क्या करेंगे अब हम अपनी मेन स्क्रीण में जाएँगे और जिदर हमने मून लिखा है मने am or n तो नॉर्मल तरीके दिया है और एक छोटे ओ को हमने इस बड़े मून का सर्कूलेशन कराया है तो हम यह कैसे करेंगे हम यह तभी कर पाएंगे ज आप प्रेस करोगे वहाँ से आप चोटे सर्कल का एंकर पॉइंट टच करोगे और उसको आप वहाँ पर इसली मूव कर सकते हो सेंटर में और उसके बाद आप रोटेशन डे सकते हैं और धियान रखेगा कि जो आपकी स्पीड होगी वह मेंटेन उन चाहिए ज्यादा फास ब तरीके से आप मून मोशन ग्राफिक्स के तरीके से बना सकते हैं सो गाइस आपको यह मून अली एफेक्स कैसे लगे कमेंट बॉक्स में बताएं और मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में कुछ क्रेजी टॉपिक के साथ ऐसे ही मज़ेदार टुटोरियल के साथ तो बाय टेक